हम लोग पढ़ रहे थे एसिड डेरिवेटिव का इंट्रोडक्शन हमने प्रीवियस क्लास में देखा था। यहाँ पे देखते हैं रिएक्शन ऑफ एसिड डेरिवेटिव। ये रिएक्शन कैसे करेंगे। इसके अंदर अगर हम डाल देते हैं न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन रिच। ये है इलेक्ट्रॉन रिच, जिनके पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है तो ये क्या करेंगे? ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे। अगर ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे तो क्या ढूंढेंगे कि कहाँ पे जाके मैं इलेक्ट्रॉन डोनेट करूँ। तो ये जो कार्बन है ये कनेक्ट है डबल बॉन्ड ओ से, सिमिलर है जो हमने कार्बोनिल चैप्टर एल्डिहाइड कीटोन में पढ़ा था, वही मेथड है यहाँ पे भी। कार्बन कनेक्ट है जिस ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन है इलेक्ट्रोनेगेटिव, सारे ऑक्सीजन, सारे इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन ने विड्रॉ कर लिए तो ऑक्सीजन पे आ जाएगा डेल्टा माइनस, यहाँ आ जाएगा डेल्टा प्लस। तो संसार के सारे पोलर पाई बॉन्ड, पोलर है और पाई बॉन्ड है, वो कैसे होते हैं? इलेक्ट्रोफाइल। यह है इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर। न्यूक्लियोफाइल कहाँ आके अटैक करेगा? इस वाले पार्ट पे। कार्बन के ऑलरेडी चार बॉन्ड थे, वन टू थ्री फोर, एक आ रहा है तो एक बॉन्ड को टूट के ऊपर जाना पड़ेगा। कार्बन चार ही बॉन्ड बना सकता है, एक न्यूक्लियोफाइल आया तो बॉन्ड टूट के ऊपर चला गया, न्यूक्लियोफाइल जुड़ा, क्लोरीन यहाँ पे आया। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जो ओ पे नेगेटिव है इस पे अब नेगेटिव, यानी जिस पे नेगेटिव होगा वो होगा न्यूक्लियोफाइल। अब ये न्यूक्लियोफाइल है, ये देखेगा कंपाउंड में कहीं लीविंग ग्रुप है क्या, नेगेटिव चार्ज बहुत रिएक्टिव है। ये देखेगा, इसने यहाँ आके देखा नीचे क्लोरीन है, बड़ा खुश हुआ, मैं आ जाता हूँ इसको भगा देता हूँ। ये नीचे आएगा, क्लोरीन को रिमूव कर दिया, तो क्या बना, उस कार्बन पे एन यू, उस ऑक्सीजन ने बना लिया डबल बॉन्ड, क्लोरीन चला गया। जब जब क्लोरीन रिमूव होगा या ये ग्रुप जो लीव होंगे वो दोनों इलेक्ट्रॉन लेके जाएंगे, ये इनको कहते हैं लीविंग ग्रुप। कैसे पता चलेगा लीविंग ग्रुप है? प्रीवियस क्लास में क्या देखा था, एसिड से बने थे तो एसिड में ओ एच को हटा के ये लगे थे, यानी ये आए थे तो ये जा भी सकते हैं। जो भी क्लोरीन, हैलोजन और ऑक्सीजन से जुड़े होंगे वो सब क्या है, अच्छे लिविंग ग्रुप, वो लीव होके चले गए, लीव होके जाएंगे, दोनों इलेक्ट्रॉन लेके जाएंगे। अगला केस देखते हैं, इसके अंदर भी ओ सी एस थ्री दिख रहा है, लिविंग ग्रुप आया था, कौन सा फंक्शनल ग्रुप है ये, R C O O R, ester. ये आएगा इस वाले कार्बन पे, ये बॉन्ड ऊपर जाएगा, ओ पे नेगेटिव, न्यूक्लियोफाइल जुड़ा, ओ सी एस थ्री, वो नेगेटिव आके बहुत खुश हो रहा है कि मैं वापस आ सकता हूँ, ये ओ सी एस थ्री को भगा देता हूँ। ये नीचे आएगा, इसको रिमूव किया, जब नीचे आएगा तो एक और बॉन्ड बना लेगा, यहाँ रहेगा न्यूक्लियोफाइल, ओ सी एस थ्री चला गया, यहाँ पे आ जाएगा नेगेटिव साइन।
ये कौन सा फंक्शन ग्रुप है? कार्बन डबल बॉन्ड ओ, बीच में ऑक्सीजन, दो एसिड से मिलके बना है, एसिड एनहाइड्राइड। अटैक किया, संसार के सारे पोलर पाई बॉन्ड इलेक्ट्रोफाइल हैं और ये है न्यूक्लियोफाइल, ये गया इस वाले पार्ट पे, ये बॉन्ड ऊपर, इसको तोड़ दिया ऊपर। कैसा दिखेगा? ओ पे नेगेटिव, डबल बॉन्ड ओ, ये नेगेटिव वापस आएगा तो क्या टूटेगा? इस साइड तो कार्बन है, कार्बन हाइड्रोजन को नहीं तोड़ना है, जो आए थे वो चले जाएंगे, ये आया था ये चला गया, तो कैसा बनेगा प्रोडक्ट? कार्बन, इधर है सी एस थ्री, ऑक्सीजन ने बना लिया डबल बॉन्ड, न्यूक्लियोफाइल आया था न्यूक्लियोफाइल रहेगा, और इधर ओ वाला पार्ट टूटा, ओ नेगेटिव। देखो ध्यान से, ये इधर आया, ये वाला पार्ट टूटा, न्यूक्लियोफाइल तो आया था, उसको अभी आया है उसको नहीं भेजेंगे। देखेंगे ओ से अच्छा लिविंग ग्रुप है, ये जब लीव होगा दोनों इलेक्ट्रॉन लेके चला गया, नेगेटिव साइन टूट गया, टूट गया तो इसको एज इट इज़ उठा के यहाँ लिख दिया, ये बचा कुचा ये रहा। ये है reactivity, reactivity towards nucleophile. Nucleophile आ रहा है तो रिएक्टिविटी क्या होगी? अब इस रिएक्टिविटी का नाम क्या देंगे देखते हैं। इस कार्बन में पहले कितने सिग्मा बॉन्ड थे? एक दो तीन, हाइब्रिडाइजेशन था एस पी टू, अब कितने सिग्मा बॉन्ड हो गए हैं? चार, एस पी थ्री। ये आया, ये आके जुड़ गया, न्यूक्लियोफाइल आया जुड़ गया, तो जुड़ना मतलब addition, S N A addition. अगले स्टेप में क्या किया, ये इधर आया इसको रिमूव कर दिया, क्लोरीन चला गया, कंपाउंड में से कोई गया है ना तो इसलिए बोलेंगे एलिमिनेशन। इसका नाम क्या है? S N A E. A represent for addition, E represent for elimination, S N A E. Nucleophile आया है सब्सटीट्यूट करने के लिए, पर क्या किया, पहले वो ऐड हुआ है और फिर एलिमिनेट हुआ है। फाइनली हमें क्या दिख रहा है, क्लोरीन गया, न्यूक्लियोफाइल आया। इनिशियल और फाइनल में क्या हुआ, क्लोरीन गया, न्यूक्लियोफाइल आया, सब्सटीट्यूशन, एक का जाना एक का आना, न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन। बट ये एक स्टेप में नहीं हुआ है, पहले ऐड हुआ है फिर एलिमिनेट हुआ है, इसलिए बोलेंगे इसको S N A E. Substitution हो रहा है एडिशन और एलिमिनेशन के साथ। आया, ओ सी एस थ्री को भेज दिया, तो फाइनली हो तो रहा है सब्सटीट्यूशन, पर स्टेप बाय स्टेप पहले आके जुड़ा एडिशन, बाद में एलिमिनेशन। क्या बोलेंगे इसको? S N A E. Reaction तो सारे पार्ट कर रहे हैं, सारे एसिड डेरिवेटिव, पर उनमें से कौन फास्ट करेगा कौन स्लो करेगा वो देखते हैं यहाँ पे। उसको पढ़ने से पहले पहले हम ये छोटा सा कार्बोनिल एसिड एल्डिहाइड कीटोन पे कंपेयर करते हैं। ये कंपैरिजन आ जाएगा तो वो भी कंपैरिजन ईजिली कर लेंगे।
न्यूक्लियोफाइल क्या है? इलेक्ट्रॉन रिच। अगर ये रिच है, इसको डोनेट करना है तो ये कहाँ डोनेट करेगा? डोनेट वहाँ करेगा जहाँ पे पहले कम है। इलेक्ट्रॉन लेके जा रहा है, ये वहीं देगा जहाँ पे इलेक्ट्रॉन कम है। एक और एग्जांपल लेते हैं। मान लो तुम्हारे पास बहुत, तुमने घर में बहुत सारा खाना बनाया, तुम्हें खाना डोनेट करना है, जाके किसी गांव में जाके खाना डोनेट करके आना है, तो क्या करोगे? कौन से गांव में डोनेट करोगे, जहाँ पे पहले से डोनर ग्रुप थे या जहाँ पे कम डोनर ग्रुप है? यस गुड, जहाँ पे कम डोनर है। पहले से ही अगर देने वाले हैं तो वहाँ पे क्यों जाएंगे, वो वाला गांव तो खा पी के खुश है। वैसे ही कार्बोनिल पे अटैक करना है, इधर ग्रुप है, ये डोनेट कर रहा है, इसमें दोनों साइड से डोनेट कर रहा है, तो न्यूक्लियोफाइल ने सोचा मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ डोनेट करूँ, यहाँ जाके देख रहा है, इधर भी डोनेट इधर भी डोनेट। इस कार्बोनिल को जो डेफिशिएंट था उसको दोनों साइड से इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, इसमें एक साइड से, तो ये कहाँ जाएगा? इसमें पहले ए में जाएगा, बाद में बी में। रेट किसकी ज़्यादा होगी? ए की ज़्यादा होगी। तो न्यूक्लियोफाइल कहाँ अटैक करता है? जहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है। इसमें एक साइड से दे रहे हैं, इधर दो से, इधर ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन ही दे रहे हैं, तो न्यूक्लियोफाइल कहाँ अटैक करेगा? जहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी। कैसे पता चलेगा हमें कम? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या करेंगे? इलेक्ट्रॉन को खींच लेंगे। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप को अगर हम बढ़ा देंगे तो कंपाउंड में इलेक्ट्रॉन कम हो जाएंगे, इलेक्ट्रॉन कम तो रेट हमारा ज़्यादा। कंपाउंड में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अटैच किए, यानी कंपाउंड के अंदर देने वाले बहुत सारे ग्रुप हैं ऑलरेडी, तो न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा? वहाँ नहीं जाएगा, बहुत स्लो जाएगा, बाद में जाएगा। तो electron donating group increases, rate of reaction decreases. कौन से रेट ऑफ रिएक्शन? न्यूक्लियोफाइल आके न्यूक्लियोफाइल की रिएक्शन डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि पहले से ही डोनर ग्रुप है तो न्यूक्लियोफाइल वहाँ पे लास्ट में जाएगा, बहुत ही स्लो जाएगा। तो समझ गए हो? तो ये वाला क्वेश्चन ट्राई करते हैं। Carbonyl carbonyl carbonyl, C double bond O, C double bond O, C double bond O, यहीं पे आके अटैक करेंगे। Halide, acid halide, ester, acetone. Nucleophile आ रहा है, कहाँ अटैक करेगा वो पहले चेक करेगा कहाँ पे जाऊँ, पहले वो थोड़ा रुकेगा, देखेगा इधर है सी एस थ्री, यहाँ से डोनेट, यहाँ से डोनेट, प्लस आई के थ्रू। ये ग्रुप तीनों में सेम है तो इस वाले से तो पता नहीं चलेगा, तीनों में सेम है तो कहाँ देखेंगे, कहाँ डिफरेंट है। राइट साइड तीनों में अलग है तो राइट साइड से ही पता चलेगा, डिसाइडिंग फैक्टर वही है। ये है प्लस आई से डोनेट कर रहे हैं, alkyl groups are donating plus I. इसमें ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है प्लस एम। हेलोजन आ जाए तो हेलोजन देने की बजाय क्या करता है, विड्रॉइंग, इसका माइनस आई डोमिनेट करता है, ये कर लेगा विड्रॉ, यहाँ पे हो गया कम, ये खींच रहा है तो न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, भाग भाग के कहाँ आएगा, चूज़ किया इधर, क्योंकि इसके पास कम है। तो सबसे फास्ट कौन सा हो जाएगा, सी, क्योंकि यहाँ पे विड्रॉइंग है।
फिर न्यूक्लियोफाइल कहाँ जाएगा? यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे दे रहा है फर्स्ट केस में प्लस आई से, सेकंड केस में प्लस एम से। प्लस एम अच्छा डोनर होता है, तो सेकंड वाले में इलेक्ट्रॉन्स मिल रहे हैं, तो न्यूक्लियोफाइल कहेगा तुमको तो पहले ही इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, तुमको बाद में आऊँगा तुम्हारे पास डोनेट करने के लिए। तो फर्स्ट क्या हो जाएगा? सबसे फर्स्ट सी विड्रॉइंग ग्रुप, फिर इधर, फिर यहाँ पे सबसे ज़्यादा है तो ये लास्ट में। इस केस में पहले अच्छे से एनालाइज करेंगे, फिर पहले समझेंगे, फिर सॉल्व करेंगे। डबल बॉन्ड हो यानी इसमें न्यूक्लियोफाइल आके अटैक करेगा। लेफ्ट साइड में दोनों में सी एस थ्री है, ये डिसाइडिंग फैक्टर नहीं है। अलग क्या है right side N H two O C S three, दोनों के पास लोन पेयर, ये डोनेट करेगा, ये भी डोनेट करेगा। ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर है, दो लोन पेयर होना डिसाइडिंग फैक्टर नहीं है, ये देखना है कौन ज़्यादा देगा। लोन पेयर ज़्यादा होने से थोड़ी ना है कि ज़्यादा डोनेट करेगा, यानी जिसके पास पैसा ज़्यादा है तो क्या तुम ये मानोगे कि वो ज़्यादा डोनेट करेगा? डोनेट ज़्यादा कर सकता है, डोनेट करने के लिए नेचर भी होना चाहिए। सारे रिच लोग डोनर नहीं होते। तो दोनों अगर डोनेट करेंगे तो कौन ज़्यादा डोनेट करेगा ये देखना है। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज़्यादा है? ऑक्सीजन की, यानी ऑक्सीजन ज़्यादा लालची है, तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन का लालची है तो वो डोनेट कम करेगा। तो डोनर कौन अच्छा होगा दोनों में से? नाइट्रोजन। ऑक्सीजन के पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है तो उसको डोनेट करना पड़ेगा, पर लेकिन ज़्यादा टेंडेंसी किसकी है, कौन ज़्यादा डोनेट करेगा? That is nitrogen. Nitrogen ने ज़्यादा डोनेट किया, इस वाले कार्बन पे इलेक्ट्रॉन रिच, तो ए और बी में से न्यूक्लियोफाइल कहाँ जाएगा? जहाँ पे इलेक्ट्रॉन कम होंगे वो है बी, क्योंकि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो डोनर कम होगा, एन डोनर ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉन वहीं अटैक करेगा न्यूक्लियोफाइल जहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी, तो हो जाएगा थर्ड। ये समझ गए हो तो ये क्वेश्चन ट्राई करो। Reactivity of carboxylic acid derivative, carboxylic acid का जो डेरिवेटिव है उनकी reactivity. N H two amide, ester, O R है ईस्टर, इधर भी दो डबल बॉन्ड ओ सी ओ वाला है और बीच में ऑक्सीजन, एनहाइड्राइड, एसिड हैलाइड। इन चारों में से आंसर तो दिया है पर आप लोगों को एनालाइज करना है कौन ज़्यादा रिएक्टिव होगा, किस कौन किसके बेस में रिएक्टिविटी चेक करनी है, न्यूक्लियोफाइल की। न्यूक्लियोफाइल आ रहा है तो वो किस में पहले अटैक करेगा वो चेक करना है। तो बोलो तीन बार, न्यूक्लियोफाइल वहीं अटैक करता है जहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है।
न्यूक्लियोफाइल अटैक वहाँ करेगा जहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम। यहाँ है क्लोरीन, क्लोरीन क्या करेगा? विड्रॉ, सारे इलेक्ट्रॉन खींच लिए, इसका है माइनस आई, तो इस कार्बन के पास क्या हो जाएंगे? कम। सेकेंड केस, ऑक्सीजन डोनेट करता है, इधर ये भी ऑक्सीजन डोनेट कर रहा है, नाइट्रोजन भी, सब डोनर है। अब नाइट्रोजन ऑक्सीजन में से कौन अच्छा डोनर होता है? नाइट्रोजन अच्छा डोनर है तो ये अच्छे से डोनेट करेगा, यहाँ पे कम नहीं होगा, तो यहाँ पे सफिशिएंट है रिलेटिवली, तो यहाँ पे अटैक लास्ट में। ये लीस्ट रिएक्टिव, ये मोर रिएक्टिव, ये दोनों तो क्लियर है। नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा डोनेट करेगा, क्लोरीन विड्रॉ करेगा। अब इन दोनों में से दोनों में ही ऑक्सीजन है, तब किस में रिएक्टिविटी फास्ट होगी? ये देखो, ये डोनेट करने तुम जा रहे हो, तुम एक ही गांव में दे रहे हो। अगले केस में तुम इधर भी डोनेट कर सकते हो, सेकंड केस में इधर भी डोनेट कर सकते हो। तो फोकस हमें एक पे ही करना है, इस वाले कार्बन पे। ऑक्सीजन कभी इधर डोनेट कर रहे हैं, कभी इधर, तो इधर का कंट्रीब्यूशन क्या आएगा? कम। इलेक्ट्रॉन कम मिले तो न्यूक्लियोफाइल यहीं आएगा पहले। दोबारा देखेंगे, रेजोनेंस, यहाँ भी रेजोनेंस है, फिर थोड़ी देर इधर भी रेजोनेंस है, कभी इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया जा रहा है, कभी इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया जा रहा है। तो न्यूक्लियोफाइल सोचेगा कहाँ जाऊँ, तो उसने ये प्रेफर किया क्योंकि यहाँ पे कम देर के लिए मिल रहा है और ईस्टर में दोनों इलेक्ट्रॉन जब दे रहा है कम ही दे रहा है, बट इसी के अंदर दे रहा है, ये फिक्स है कि इधर ही देना है। तो इन दोनों में से एनहाइड्राइड की रिएक्टिविटी ज़्यादा होगी। हम रिएक्टिविटी की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का उल्टा होगा, इलेक्ट्रॉन ज़्यादा तो रिएक्टिविटी कम। इफेक्ट लिख लेते हैं सबका। इसका है माइनस आई, इसका है माइनस एम, नहीं ऑक्सीजन लोन पेयर है तो ये प्लस एम, इसके पास भी लोन पेयर है, इससे ज़्यादा देगा एक ही जगह। नाइट्रोजन का डोनर नेचर अच्छा है, देने का नेचर, तो ये और ज़्यादा, तो मैंने बड़ा से बना दिया एम। ऐसा सिंबल नहीं है, एम से ही रिप्रेजेंट करते हैं, पर जो ज़्यादा डोनेट कर रहा है मैंने उसको प्लस एम बड़ा कर दिया है, तो ऐसे याद रखना है। तो ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से नोटिस करोगे। Chlorine withdrawing minus I, reactivity fast, M donor है पर ये दोनों जगह दे रहा है, डाइवर्ट हो रहा है, कभी यहाँ कभी यहाँ, तो एक पे क्या होगा कंट्रीब्यूशन कम, ये फोकस है एक पे ही, तो रिलेटिवली कंट्रीब्यूशन ज़्यादा, ये भी एक पे ही दे रहा है पर ये देने का नेचर ज़्यादा है, ये ज़्यादा डोनेट करेगा, तो रिएक्टिविटी इसकी फास्ट। ये वाला पार्ट क्लियर करना है, फिर नेक्स्ट क्लास में इसके डेरिवेटिव की रिएक्शंस देखेंगे, इसका सेकेंड पार्ट। Thank you.